Good morning, welcome to Sivana IAS academy Chamba. हाजिर हूँ आपके सामने मैं police constable की नई अपडेट लेके। uh, सारे समय हिमाचल प्रदेश में स्टूडेंट कंफ्यूज है कि आप एग्जाम किस तरह से होगा, पैटर्न क्या आएगा, एग्जाम की डेट कब है। इसको लेके एक नोटिफिकेशन आई है। पुलिस भर्ती परीक्षा के चार अलग अलग प्रश्न पत्र बनाने पर मंथन। माने गवर्नमेंट जो इस समय पे वेरिफिकेशंस करने के लिए, अब क्लैरिफाई करने के लिए, कंपटीशन देने के लिए चार डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम बनाने की तैयारी में है। मतलब ये हुआ कि ए बी सी डी जो सीरीज होती है, अब चांसेस इसके 100% होने को आए हैं कि हर क्वेश्चन पेपर अलग होगा। पहले हर पेपर जो होता था उसकी सीरीज अलग होती थी, क्वेश्चंस ऊपर नीचे होते थे पर क्वेश्चन सेम होते थे। इस बार चार सीरीज और चार डिफरेंट पेपर बनेंगे। आइए पढ़ते हैं लिखा हुआ है। पेपर लीक होने से पुलिस कांस्टेबल भर्ती की लिखित परीक्षा रद्द होने के बाद अब सरकार पुख्ता बंदोबस्त करने में जुट गई है। इस बार लिखित परीक्षा में चारों सीरीज के प्रश्न पत्र अलग-अलग करने को लेकर सरकार तैयारी कर रही है। मतलब ये होगा कि इस बार कंपटीशन पीक पे होने वाला है। चार सीरीज होंगी, चारों क्वेश्चन पेपर अलग होंगे। सूत्रों के अनुसार सचिवालय में मंगलवार को मुख्य सचिव में हुई बैठक ने कहा गया है कि प्रश्न पत्र के कई सेट तैयार किए जाएंगे, माने चार डिफरेंट सेट तैयार किए जाएंगे और चारों सीरीज में प्रश्न पत्र एक जैसे नहीं होंगे। पहले आगे पीछे होते थे, अब अलग होंगे। और परीक्षा का परिणाम जो होगा वो पांच दिन के अंदर निकाला जाएगा। जैसे एग्जाम होता है 29 मई को हो, 30 मई को हो, उसके बिल्कुल पांच दिन के अंदर अंदर रिजल्ट निकाला जाएगा। और ये कहा गया है कि जो इस बार लीक होने के रीजन थे, जहां पे छपाई हुई थी, उसकी वजह से जो है ये गलत हुई थी चीजें। तो इस बार जो है दो तीन अफसरों के बीच में ही प्रश्न पत्र रहेगा और छपाई के वक्त भी दो तीन लोग ही वहां रहेंगे। और ये सारी सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे है। तो अब पुलिस कांस्टेबल पेपर होने जा रहा है उनतीस तारीख या से पहले पहले, और चार क्वेश्चन पेपर चारों अलग अलग होंगे। और बहुत ही इन अ सेंस ऑफ सरकार ने, क्योंकि दो बार परीक्षा रद्द हो चुकी है, पहले 19 में हुई थी और दोबारा फिर हुई है, इसी सरकार ने बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन सेट या बहुत ही डिफरेंट वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस लाने की होड़ में इस समय रहेगी। ये हमारे पास इंफॉर्मेशन थी। Sivana IAS academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी कई इंफॉर्मेशन देखने के लिए। Thank you very much.